जोहार आप सभी को और आसा कर रहा हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होगे पढ़ाई में लगे होगे जिल लोगों ने सीटेट कर रखा है और ये सायक अचार का फॉम भर रखा है वो अपनी तैयारी में लगे रहे हैं करेंट फेर्स की वीडियो बगेरा तो आही रहे है चैनल पर जैसा कि आपको पता ही होगा तीन पिछले तीन महिने के करेंट फेर्स मैंने अपलोड कर दिया है उससे जाकर आप देख सकते हो अलग से प्लेइलिस्ट भी मैंने आप लोगों के लिए बना दी है और आज मैं ती पेट पेट आपको कभी भी पैसा नहीं मिलने वाला है यह आप समझ लो लेकिन अगर किसी ने बोल दिया कि मैं दस तारिक को जो है एक वज़े से पहले पैसे दे दूँगा तो इसमें 50-50% चांसे से कि आपको पैसे मिल जाएंगे तो फिलाल यहां से देख लेते हैं जेट पास नहीं किया है अभी तक और ना ही जेट है और बीट के वे में दो थिन साल चार साल दस साल बीट गया है आपका उनके لिए खास करके यह वीडियो है वैसे नए बच्चे जो है जो बीट के चौते समेस्टर में हैं या फिर लास्ट इयर में हें उनके लिए यह खबर है क कि आपको कैसे तयारी करनी चाहिए, जेटट की परिक्षा आपको किस तरह से लेनी चाहिए, आपको पता होगा, जेटट की जो आखरी परिक्षा है, 2012 में, या फिर 2013, जैसे भी आप समझो, 2012, और 2016 में इसकी एक्जाम को कंडेक्ट कराए गया है, दो ही बार एक्जाम हुआ है इसलिए, अब सरकार अगर ये बार 2024 में एक्जाम ले लेती है, तो ऐसे मैं सरकार के पास बोलने का मौका होगा, कि हमने हाल में ही जो है, टैट की परिक्षा पास, एक्जाम कंडेक्ट कराए था, जो बच्चे पास हुए है, वही आगे वाले ये 30,000 भरतियों के लिए जो ह बिल्कुल जो descriptive information आपको दी जाएगी, उससे पहले मैं आपको यहां से अपनी email ID और इंस्टा ID दिखा देता हूँ, दालोटे का जुगार मेरा भी, और आपके exam की तयारे भी अच्छे से हो जाएगी, notes में आप लोगों के लिए बना रहा हूँ, और पहली बात, तो notes आपक क्या करना है, previous question paper, previous question paper जो कि 70 रुपीज में आपको 2012 और 2016 का paper मिल जाएगा, 2012 का भी और 2016 का भी, जो भी आपका subject of science हो, या फिर SST हो आपको previous question paper मिल जाएगा, जहांसे मेरी email ID देख लो, yourmithun sing at the right gmail.com पे आप मुझे email कर सकते हो, इंस्टा पे हो, then do follow me at the right imithun sing, देखे, newspaper की cutting तो मैं भी दिखा कर पढ़ सकता हूँ, लेकिन मैं आपको ये newspaper की cutting पढ़कर दिखाऊंगा नहीं, देखो, मैं आपको कुछ और चीज़े भी दिखाना चाहता हूँ, wait a minute, तोड़ा सा time मुझे आप देदोगे, तो मैं आपको दिखा सकता हूँ, यहां से देखो, यह वाल कि सरकार को अगर आप ध्यान से देखोगे, तो आपको एक idea लगेगा कि यह सरकार में जो missionary, यानि कि जो आधिकारी कन है, वो जो decision ले ले लेते हैं, वही सर्वमाने माना जाता है, और मुझे जहां तक खबर लग रही है, और आपको भी पता होगा कि, देखो, high court ने क्या कह क्वालिफाय करना होगा, किसका JTED की परिक्षा आपको पास करनी होगी, तभी आप जो है, as a teacher continue रख पाओगे, otherwise आपके job को, आपको terminate कर दिया जाएगा, you will be fired, तो ये बाते हैं, इसे चूकना नहीं है, इसलिए मैं बता रहा हूँ बार-बार, ये 30,000 की भरती अगर एक बार और आ गए, जो कि आने ही है, क्योंकि जारकरण में सिक्षकों की भरती अभी भी भी बहुत खाली है, बट लगातार दो consecutive अगर teacher की भरती आ जाते हैं, after that, actually क्या है न, ये जो 26,000 एक पदों पर जो पोस्ट आई हुई है, यहाँ पे देखो, इसमें 13,000 लगबग पदो तो पद के लिए जो है, पारा सिक्षा की आरक्षित वर्ग में आ जाते हैं, इसमें तो 12 या लगबग 13,000 पद जो है, आप लोगों के लिए open है, सभी लोगों के लिए open है, तो ऐसे में, यह बहुत छोटी भरती है, इसलिए 30,000 वाली भरती आपके लिए important है, हो सकता है कि high high school की भी भरती आजाया, इसी साल या फिर अगले साल high school की भी भरती आने वाली है, और PGT की भी, उसके लिए अलग से वीडियो में बनाने वाला हूँ, तो फिलाल यह जो मैंने आपको बातें बताईए, इसको ध्यान में रखना है, और यह 30,000 पद पर आपको ध्यान रखना इसको चूखना नहीं है, जारखन में अगर आप रहते हो, फटापट इसके एकजाम को कौलिफाई कीजिए, बहुत सारे बच्चे एकजाम देंगे, डेफिनिति बहुत सारे बच्चे रह जाएंगे, उन में से आपको एक नहीं होना है, इस आप मेरे साथ जुड़े हो, ड बातें बताई गई थी देखिए मार्च में ही यहां से देखो एक मिनट एक मिनट यह देखो यह वला लाइन जो है आपको पढ़ना है यहां से यहां तक अराम से पढ़िए आप इसे सिक्षक पातृता परिक्षा यानि कि जेटएट के लिए 16 मार्च 2024 को ही राज कैबिनेट से नियम में संसोधन कर लिया गया था और लोग सभा को लेकर इसी दिन अचार संगिता लग जाना के कारण इसका नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है यानि कि each and everything is done सब कुछ क्लियर हो चुका है अब यह डोमेन में कभी भी आ जाएगा आपको पत तक लगता है कि एक मेने का वक्त आपको online आविधन करने के लिए दिया जाएगा और एक्जाम आपका अगस्त में लिया जाएगा तो सिक्षक पातरता परिच्छा आपको अगस्त में देखने को मिलेगी अब देखीए दो लाग से ज्यादा अभियरती सामिल होगे तो अदर स्टेट वाले जेटेट पास करेंगे और आप्टर देट वो भी फॉर्म में आगे बढ़ पाएंगे हैमन सोरैन ने जो यहां पे बताया गया था कि हम लोग नीमावली लाने वाले हैं जिसमें कि लोकल लोगों को जॉब दीजाए गया स्थानी अनीती लाने वाल बीजेपी ने भी जो है दो कडूर रोजगार का वादा करके कभी किसी को रोजगार नहीं दिया दो कडूर तो बहुत बड़ी बात है इन्होंने 50 लाग भी वेकेंसी जो हर साल नहीं निकाली सेम बित जीमेम के जो हमारे जेल में मंत्री हैं मुख्य मंत्री हैं उन्होंने क आपको बताई देखो ये मैं आपको बता रहा हूँ because of विधान सभा देखिए सरकारें हमेशा जो है चुनाब से ठीक पले जंग्दा के पैरों के निचे आती है और तो इसलिए विधान सभा का जो election आने वाला है इसमें आपको तैयारी करनी है विधान सभा का election से ठीक पले मै मैं तो चाहता हूँ कि ये तो primary teacher की recruitment आने ही वाली है primary teacher और upper primary यानि के 1 to 5 और upper primary यानि के 6 to 8 के लिए vacancies आने ही वाली है लेकिन high school के भी vacancies साथ में ही आ जाए तो मज़ा आ जाए और मुझे लग रहा है कि ये अगर 2024 में नहीं आती है तो नई सरकार जो है एक साल के बाद इस vacancy को definitely release करने वाली है तो TAT की परिक्षा अब ऐसे pass कर लें otherwise जो ये 30,000 वाला जो मैंने आपको दिखाया ना ये 30,000 मैंने ऐसे ही हवा में तुक्का मार कर नहीं लिख दिया है election के ठीक अगले दिन newspaper में जो JMM के बहुत बड़े नेता है उनके द्वारा इस तरह के statement को देना बहुत बड़ी बात होती है तो फिलाल आप लोग previous question paper देख लें JTAT का जो paper हुआ है वो देख लें आप अगर कहीं से आपको available हो जाता है तो ठीक है otherwise 70 का एक छोटा सा minimum amount देकर आप मुझसे ये ले सकते हो यहाँस मेरी email ID देख लो yourmithunSingh at the rate gmail.com पे आप मुझे mail कर सकते हो इंस्टा पे हो दें do follow me at the rate imithunSingh वहाँसे जो है आपको यह मिल जाएगा और notes के लिए भी आप मुझसे contact में बने रहे है आपको जो है मैं जैसे ही exam वगए राइस्टेट का exam VPSC का exam खत्म हो जाता है सायक अचार का exam खत्म होता है उसके बाद मैं इसके उपर 100% लग ज वीडियो को आप कहां से वाच कर रहे थे definitely you should comment your place name in comment section तो चलिए मिलता है किसी और वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को यहां तक देखने के लिए इस वीडियो को like करें अगर पहली बार चैनल पे आए चैनल को subscribe करना है आपको और इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के बीच जो है क्या करना है share करना है साजा करना है अपने दोस्तों तक इसे अपने family और friends तक इस वीडियो को जरूर पहुँचाएं thank you so much for watching this video have a good day